Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा eighth exercise 8.2 understanding based question है। Question number first, determine if the following ratio form a proportion. जो गिवन रेशियो है क्या वो प्रोपोर्शन की फॉर्म में है? प्रोपोर्शन मीन्स समान अनुपात यानी इक्वलिटी होल्ड करते हैं यानी करते हैं। अब रेशियो यहाँ पे रेशियो दैट मीन्स हम कंपेयर कर रहे हैं, कंपेरिजन की क्वांटिटी को हम रेशियो के अंदर कन्वर्ट करते हैं। एंड यानी प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है, this is the sign of proportion sixteen ratio ninety six. अब हम सिक्स जो रेशो उसको हम बाय की फॉर्म में राइट कर सकते हैं, प्रोपोर्शन को हमेशा इक्वल की साइन में कन्वर्ट कर सकते हैं, सिक्सटीन बाय नाइन्टी सिक्स। अब इसको रिड्यूस करेंगे हम सिंपलेस्ट फॉर्म में। अगर ये किसी टेबल से कट होते हैं तो उसको हम कट करेंगे, दोनों नंबर सिक्स की टेबल से कट होते हैं, सिक्स वन जा और सिक्स सिक्स जा। यहाँ से देखें स्मॉल टेबल से कर सकते हैं, अगर आपको सिक्सटीन की टेबल आती है तो आप सिक्सटीन की टेबल से भी कट कर सकते हैं, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन और सिक्सटीन सिक्स जा ninety six. But small table से करेंगे तो हमारे से फोर टेबल में फोर जा पे गया, फोर टू जा एट, और यहाँ से देखें फिर हमारे पास वन फोर फोर जा सिक्सटीन, फिर फोर से कट कर सकते हैं, फोर वन जा फोर और फोर सिक्स जा twenty four, one by six one by six. जो ये रेशो है ये हमारे पास क्या है, इक्वल है, तो यस ये नंबर हमारे पास प्रोपोर्शन के अंदर है, समान अनुपात के अंदर है। Next five hundred fifty rupees ratio one thousand rupees and means यहाँ पे जो प्रोपोर्शन है तो प्रोपोर्शन का साइन हम फिल करेंगे एंड के बीच में। अगर ऊपर क्वेश्चन के अंदर प्लस का साइन दिया तो जहाँ एंड वहाँ प्लस फिल करते हैं, यहाँ पे प्रोडक्ट का साइन हो जहाँ पे एंड तो वहाँ प्रोडक्ट फिल करते हैं, यहाँ पे प्रोपोर्शन है तो एंड की जगह प्रोपोर्शन का साइन फिल करेंगे। सेवेंटी सेवन के जी एंड वन फोर्टी के जी। जब हमारे पास सिंपल नंबर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जब हमारे पास ये यूनिट दी हो साथ में मेजरमेंट की तो अब हमें ध्यान रखना होता है कि जो मेजरमेंट की यूनिट है वो सेम होनी चाहिए। रुपीज़ है तो ये भी रुपीज़ में, दैट मीन्स हमें कोई चेंज करने की नीड नहीं होगी, तो इसको हम डायरेक्टली डिवाइड बाय में राइट कर सकते हैं। इक्वल ये भी केजी है ये भी केजी, तो डायरेक्टली हम इनको आपस में वन बाय डिवाइड बाय के फॉर्म में राइट कर सकते हैं, कट कर सकते हैं। जीरो से जीरो कैंसिल आउट। अब ये नंबर दोनों फाइव टेबल में आते हैं तो फाइव वन जा फाइव वन जा फाइव टू जा और जीरो जीरो। ये सेवन सेवन है तो सेवन टेबल से कट कर सेवन वन जा सेवन वन जा सेवन टू जा और जीरो। इलेवन बाई ट्वेंटी और राइट हैंड में भी eleven by twenty, both are equal, that means yes ये जो प्रपोर्शन है तो वो भी हमारे पास इक्वलिटी होल्ड करता है, ये नंबर जो रेशियो है वो प्रपोर्शन में है।
Now C part, 2 hours ratio 180 minutes, proportion and means proportion यहाँ लगाएंगे, 40 डेज रेशो 5 वीक्स। अब यहाँ पे देखिए जो मेजरमेंट की यूनिट है हम तब तक सॉल्व नहीं करेंगे जब तक मेजरमेंट की यूनिट है वो सेम ना हो जाए। ये हावर्स हैं और ये मिनट है। अब देखिए इसको मिनट है, इसको हम मिनट के अंदर कन्वर्ट करेंगे। 1 हावर में 60 मिनट होते हैं तो 2 हावर में ज़्यादा होंगे, ज़्यादा के लिए करते हैं मल्टीप्लाई, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और यहाँ से 120 मिनट्स। यहाँ पर भी वीक्स गिवन है, यहाँ पे डेज हैं तो वीक्स को हम डेज में कन्वर्ट। अब 1 वीक के अंदर 7 डेज होते हैं और 5 वीक्स के अंदर ज़्यादा दिन होंगे, that means multiply five seven जा यानी 35 डेज होंगे। अब वैल्यू पुट करेंगे, 2 आवर्स की जगह हम 120 मिनट्स पुट करेंगे और यहाँ 180 मिनट्स। अब हमारे पास जो मेजरमेंट की यूनिट है वो सेम हो गई। अब हम इसको सोल्व कर सकते हैं आगे। 40 डेज, तो 40 डेज एज इट इज रहेगा, 40 डेज रेशो 5 वीक्स, 5 वीक्स की जगह हम 35 डेज पुट करेंगे। अब इनको हम बाय की फॉर्म में राइट करेंगे, 120 बाय में 180 इक्वल टू 40 बाय में 35। अब देखिए 0 से 0 कट हो गया, ये दोनों नंबर 2 6 की टेबल में आते हैं, 6 टू जा 12 और 6 थ्री जा 18। ये दोनों नंबर हमारे पास 5 टेबल से करते हैं, 5 एट जा और 5 सेवन जा। अब इसको आगे हम रिड्यूस नहीं कर सकते, सिंपल फॉर्म में राइट नहीं कर सकते, स्मॉलेस्ट नंबर फॉर्म है, ये भी स्मॉलेस्ट फॉर्म है, इससे आगे कट नहीं होगा ये, क्योंकि एक ही टेबल कट करनी होती है हमने दोनों नंबर के लिए। अब यहाँ पे two by three, eight by seven, तो नोट आर इक्वल, तो दोनों हमारे पास इक्वल नहीं, तो नो जो दीज जो रेशियो है are not in proportion form में। Now next part, 6 litre ratio 720 millilitre, proportion 25 kilometre ratio 3000 metre. यहाँ भी देखिए हमारी मेजरमेंट की यूनिट सेम नहीं है, तो पहले हम मेजरमेंट की जो यूनिट है उसको हम सेम रखेंगे। मिलीलीटर है तो इसको भी मिलीलीटर में। अब 1 लीटर के अंदर हमारे पास होते हैं 1000 मिलीलीटर और 6 लीटर के अंदर हमारे पास क्या होंगे, 6000 होंगे। 1 के अंदर 1000 तो 6 के अंदर 6000 मिलीलीटर होंगे।
अब यहाँ पे देखिए ये किलोमीटर है, ये मीटर है, तो मीटर के अंदर चेंज करेंगे। वन किलोमीटर के अंदर होते हैं हमारे पास वन थाउजेंड मीटर। अब वन के अंदर वन थाउजेंड तो ट्वेंटी फाइव के अंदर कितने होंगे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होंगे मीटर। ठीक है, अब वैल्यू पुट करेंगे, सिक्स लीटर की जगह हम सिक्स थाउजेंड मिलीलीटर पुट करेंगे, seven twenty millilitre as it is, proportion twenty five kilometre की जगह ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मीटर और यहाँ पे थ्री थाउजेंड मीटर पुट करेंगे। अब दोनों की जो मेजरमेंट की यूनिट है सेम हो गई, यहाँ से ये सेम है और यहाँ से ये सेम है, क्योंकि ये रेशो है, रेशो में इक्वलिटी होना ज़रूरी है, प्रोपोर्शन में इक्वल मेजरमेंट यूनिट सेम होना हो, लेकिन रेशो कंपेयर करने के लिए इक्वलिटी होल्ड होना ज़रूरी है। तो यहाँ से six thousand divide by seven hundred twenty, proportion को हम इक्वलिटी में चेंज करेंगे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और बाय में थ्री थाउजेंड, थ्री जीरो से थ्री जीरो कट, ये twenty five by three lowest form में हो गया। अब यहाँ से वन जीरो से वन जीरो कट, अब इसको कट करेंगे हम ट्वेल्व के टेबल से कट कर सकते हैं या आगे भी हम, या सिक्स की टेबल से भी कर सकते हैं, सिक्स वन जा सिक्स और जीरो जीरो टू जीरो, तो सिक्स की टेबल से सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व। अब आगे इसको फिर कट कर सकते हैं, फोर टेबल से कर सकते हैं, फोर टेबल में ये ट्वेंटी फाइव पे और फोर टेबल में ये थ्री पे, यानी यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई थ्री और राइट हैंड में भी ट्वेंटी फाइव बाई थ्री, तो दोनों का जो रेशियो प्रोपोर्शन में है यस, तो ये हमारा प्रोपोर्शन में है। लास्ट में आपका आंसर नो है, बट आपका आंसर इसके अंदर यस ही आएगा। Now question number second, analysis based question है हमारे पास। Check whether the given statement are true और फॉल्स। जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है या फॉल्स है। ट्वेंटी रेशो फोर्टी प्रपोर्शन, ये प्रपोर्शन के अंदर दिया है तो हमने शो करना है क्या ये प्रपोर्शन में है, क्या ये इक्वलिटी होल्ड करता है। अगर इक्वलिटी होल्ड करेगा that means true, otherwise no. अब यहाँ से जो इसको सोल्व करेंगे ट्वेंटी बाय में फोर्टी, इसको इक्वल में चेंज करेंगे और थर्टी बाय में सिक्सटी, जीरो से जीरो कट करेंगे, यहाँ भी जीरो से जीरो कट हो जाएगी। टू वन जा टू और टू की टेबल से, ये थ्री वन जा थ्री और थ्री टेबल से, one by two one by two, जो both are equal that means yes या ट्रू। ये है स्टेटमेंट ट्रू है, यानी जो स्टेटमेंट है प्रोपोर्शन के अंदर वो ट्रू है। Now second part, B part, sixty six ratio ninety nine proportion one twenty six ratio one eighty nine. जहाँ पर हमारे पास मेजरमेंट की कोई यूनिट नहीं है तो वहाँ कोई चक्कर नहीं, वहाँ आप डायरेक्टली क्वेश्चंस को सोल्व करते सकते हैं। सिक्सटी सिक्स बाय में नाइन्टी नाइन इक्वल वन ट्वेंटी सिक्स और one eighty nine.
ये दोनों नंबर इलेवन टेबल में आते हैं, इलेवन की टेबल में ये सिक्स पे और इलेवन टेबल में ये नाइन पे। इसको भी कट कर सकते हैं, थ्री की टेबल में टू पे और थ्री की टेबल में थ्री पे, टू बाई थ्री। अब इसको भी कट करेंगे हम थ्री के टेबल में, थ्री फोर जा और यहाँ से थ्री टू जा, फिर थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री थ्री जा नाइन। अब forty two and sixty three, sixty three seven table में आता है तो सिक्सटी जो फोर्टी टू वो भी सेवन टेबल से होता है, तो सेवन टेबल में सेवन सिक्स जा और सेवन नाइन जा, सिक्स बाई नाइन। फिर थ्री से कट कर सकते हैं, थ्री टू जा और थ्री थ्री जा, two by three, left hand भी टू बाई थ्री और राइट हैंड भी टू बाई थ्री, तो बोथ आर इक्वल, तो यस या ट्रू, ये भी हमारा प्रपोर्शन की फॉर्म में है। Now C part, 200 grams, 2.5 KG, proportion 400 पैसे, रेशो और 50 रुपीस। अब इसमें ऑब्जर्व कीजिए ग्राम्स है किलोग्राम्स। फर्स्ट वर्क इज कि हम इक्वल करेंगे, मेजरमेंट की यूनिट को सेम रखेंगे। यहाँ ही ग्राम्स में इसको भी हम ग्राम में चेंज करेंगे। वही सेम वन के जी के अंदर हमारे पास वन थाउजेंड ग्राम्स होते हैं, टू पॉइंट फाइव के जी के अंदर टू यानी ट्वेंटी फाइव, मान लो वन के अंदर वन थाउजेंड, ट्वेंटी फाइव के अंदर तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होगा, और डेसिमल का वन प्लेस है तो आप डेसिमल का वन प्लेस पुट कर दें, यानी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड ग्राम्स हो गया। मल्टीप्लाई एक बार सिंपल कीजिए, फिर बाद में आप डेसिमल पुट कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिए ये रुपीज़ हैं, वन रुपीज़ के अंदर हंड्रेड पैसे और तो फिफ्टी रुपीज़ के अंदर वन के अंदर वन हंड्रेड तो फिफ्टी के अंदर फिफ्टी हंड्रेड होंगे, ओके, यानी फाइव थाउजेंड पैसे होंगे। अब ये वैल्यू पुट करेंगे, two hundred grams ratio two point five की जगह two five zero zero grams यानी two thousand five hundred grams, proportion four hundred पैसे रेशो फाइव थाउजेंड पैसे। अब जो मेजरमेंट की यूनिट सेम हुई that means इसके बाद हम इसको कट कर सकते हैं, two hundred by two fifty equal four hundred by में फाइव थाउजेंड, टू जीरो से टू जीरो कट करेंगे, यहाँ वन जीरो से वन जीरो कट करेंगे। अब ये देखिए आपका फाइव टेबल में फोर पे और ये फाइव टेबल में फाइव पे, ये फोर टेबल सॉरी टू की टेबल में टू वन जा टू और यहाँ से टू ट्वेंटी फाइव, सॉरी यहाँ पर हमारे पास टू जीरो है यानी वन जीरो और एक्स्ट्रा आएगा आपके पास।
फिर आप इसको कट करेंगे टू जा पे और ये ट्वेंटी फाइव पे, टू बाई ट्वेंटी फाइव और यहाँ भी two by twenty five, one zero हमारे पास रह गई थी, मिस हो गई। तो यहाँ से ये जीरो कैंसिल आउट और ये जीरो यहाँ पे काउंट में आएगी। टू के टेबल में हमारे फोर टेबल में, सॉरी फाइव टेबल कटे, फाइव फोर जा और फाइव फाइव जा और जीरो की zero, two by twenty five, यहाँ भी टू बाई ट्वेंटी फाइव, तो बोथ आर इक्वल। तो यस, ये भी स्टेटमेंट हमारे पास ट्रू है। Now last D part, 168 hours ratio 280 hours और प्रपोर्शन 24 किलोमीटर और 40 किलोमीटर। अब यहाँ पे कोई चेंज नहीं करना, ये हावर्स है, हावर्स है, किलोमीटर है तो किलोमीटर के अंदर। तो इसको हम डायरेक्टली 168 डिवाइड बाय 280 इक्वल 24 डिवाइड बाय 40। फोर टेबल कर से कट कर सकते हैं, फोर सिक्स जा और फोर टेन जा। फिर दोनों को हम टू की टेबल से टू थ्री जा और टू फाइव जा, थ्री बाई फाइव। अब इस साइड को देखेंगे हम, इस साइड में टू से भी कट कर सकते हैं, टू एट जा और टू फोर जा और टू वन फोर और जीरो। आगे कट करेंगे फिर इसको, ये हमारे पास eighty four by one forty हो गया। टू की टेबल से फिर कट कर सकते हैं, फोर जा और टू जा और यहाँ से सेवन और जीरो। दोनों सेवन टेबल से कट होते हैं क्योंकि सेवेंटी है तो सेवन टेबल से कट होगा, तो ये भी सेवन की टेबल में ये सिक्स पे और ये सेवन टेबल में ये टेन पे, यानी यहाँ पे सिक्स बाई टेन है और यहाँ पे थ्री बाई फाइव। फिर हम इसको देखो और रिड्यूस कर सकते हैं टू की टेबल से, टू की टेबल में थ्री पे और टू की टेबल में ये फाइव पे, three by five, three by five. तो ये हमारे पास ये स्टेटमेंट भी ट्रू है। This is the answer of this part. Dear students, if you like our video then like and share the video.